धरमशाला में वीकेंट पर भारी संख्या में टूरिस्ट पहुँचा है मैकलूड गंच से लेकर क्रिकेट स्टेडियम तक सेलानियों ने घूम फिर कर धरमशाला की वादियों को निहारा और यहां की मौसम वर रमनीक जगहों को देखकर काफी खुश नज़र आए है देश के कोने कोने से सेलानी यहां पहुँचे है सेलानियों ने बताया कि वे कुलू मनाली वर रोहतांग घूम कर यहां धरमशाला की हसीन वादियों और अंतरास्ट्रिय क्रिकेट स्टेडियम को देखने यहां आए है इसके बाद वर डलहाजी चमबा घूमकर अपने गंतव्य क्यार रुख करेंगे सेलानियों ने बताया कि हिमाचल के लोग बहुत ही अच्छे हैं और यात्रियों की सहायता करते हैं और यहां पर खाने की चीजे वह खाना बहुत ही बढ़िया और श्वातिस्ट सस्ते दाम उपर मिलता है साथ ही शांत वातवर्ण होने की वज़ह से उन्हें हिमाचल घूमना बहुत अच्छा लगता है मेरा नाम रिशिका बोत्रा है हम लोग चातिसगर से आयें बस्तर से अभी हमने मनाली कसौल अभी धरमशाला घूम गूम लिया स्टेडियम अब भी घूमने आए ज़े अच्छली बहुत ज्यादा अच्छा लगा पीसफूल जगह है यह बहुत शांत है अब नेक्स टाइम शायद हम आर्सी बी का विराटकोली का मैस देखने आएंगे मेरा नाम अरम कागोत है हम सब दोस्त आया घूमने धरमशाला में हमें यह आये दो दिन हो गया है हम अभी तक प्रीमून ट्रेक अगर कर चुके हैं और साती साथ वाटरफॉल देखा आज हम आये हैं स्टेडियम देखने स्टेडियम अंदर से बहुत सुंदर भी हमने नज जारे देखने मिले और भार खाने के अनेक प्रकार की चीजे मिले जो हमने खाई यहां नके सवाद अच्छे थे शारे लेकिन विराड भाह जाते ना काफी अच्छा होता मजें दुगने हो जाते हम आरे हमारे इतनी सबसे पहले मनाली करते हुए कर सो उसके बाद धरम शाल कि मैज देखना हैं गया फ्री में बस नहीं काफी संदर जगा है धरमशाला कर ला जगा है कि मैं कि मैं वहा है कि मैं वहा है नहा है प्री मत वहा वहा है कि रामशार अपकैन क्षub कर दो कर दो कि व उन ज कर दो क्षraf दो क्षे जिए विखने हमार्चाल टीवी के लिए धर्मशाला से विनोध कुमार के साथ नरेन की रिपूट होश्यार्पुर। मोवाईल नंबर है 98721 14915 और 9463672660